झारखंड में कल से यानी 7 सितंबर से जदयू का चुनावी आगाज होगा। नीतीश कुमार यहां पहुंच रहे हैं और उसको लेकर एक माहौल बना हुआ है। बिहार सरकार के समाज कल्याण मंत्री Ramsevak जी हमारे साथ में हैं, इनसे जानना चाहेंगे। आ, सर, बहुत बहुत स्वागत आपका R9tv पर। ये बताइए कि क्या प्रारूप आप लोगों ने झारखंड को लेकर सोचा है आगामी विधानसभा चुनाव के?
देखिए, हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष का कल ही आगमन है। उस बैठक में हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के दिशा निर्देश के मुताबिक हम पूरे राज्य में, झारखंड राज्य में चुनाव जनता दल यू परिवार के तरफ से प्रत्याशी खड़ा करेंगे और चुनाव भी लड़ेंगे। और जो हमारा संगठन का रूपरेखा है, उस संगठन के बदौलत ही हम अपना चुनाव लड़ेंगे। इसी मकसद से कल हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष का आगमन हो रहा है। उनका जो दिशा निर्देश होगा उसका अनुपालन होगा।
अच्छा, अंतिम सवाल ये बताइए, तो झारखंड में पहली दफा पूरे दमखम से जदयू उतर रहा है, तो क्या जीत की संभावनाएं हैं, क्या दावे आपके हैं?
अरे, कोई पार्टी तो जीत की उम्मीद से ही चुनाव लड़ता है ना। हम निश्चित रूप से चुनाव लड़ेंगे भी और चुनाव जीतेंगे भी।
चलिए, निश्चित तौर पर चुनाव लड़ेंगे और चुनाव जीतेंगे, ये दावा किया है झारखंड के प्रभारी Ramsevak जी ने। अब देखना दिलचस्प होगा कि चुनावी समर में जदयू और नीतीश कुमार किस तरीके से, कितनी मजबूती से यहां अपनी धमक दे पाते हैं। कैमरा पर्सन सुरेंद्र प्रसाद के साथ ब्रजेश राय, R9tv Ranchi.